नमस्कार दोस्तों, मैं शिवव्रत जैन आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की ट्रांसफार्मर क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं दो पंक्तियां बोलूंगा, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों जिंदगी परिवर्तन से बनी है, दोस्तों जिंदगी परिवर्तन से बनी है, इसलिए परिवर्तन को स्वीकार कीजिए। कुछ परिवर्तन आपको सफलता दिलाएंगे तो कुछ परिवर्तन आपको सफलता के गुण सिखाएंगे। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, मैं एक बात और बोलूंगा, ध्यान दीजिएगा। प्रतिदिन दूसरों को आगे बढ़ते हुए मत देखो, प्रतिदिन दूसरों को आगे बढ़ते हुए मत देखो, बल्कि खुद का कीर्तिमान तोड़ो, खुद का रिकॉर्ड तोड़ो। सफलता अपने आप में सबसे बड़ी लड़ाई है, सफलता अपने आप से सबसे बड़ी लड़ाई है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, लड़ाई किससे है? आत्मा कहती आज मैं पूरा दिन पढ़ाई करूंगा, मन कहता मौसम खराब है, गर्मी ज्यादा है, आज नहीं कल पढ़ूंगा। आत्मा कहती आज मैं क्रोध नहीं करूंगा, मन कहता नहीं नहीं आज जरूरी है क्रोध करना। आत्मा कहती आज दिन भर ऊर्जावान रहूंगा, मन कहता नहीं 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 आज आज मूवी देख ही लेते हैं, कल से करेंगे। आत्मा कहती है समय बर्बाद मत करो, समय बर्बाद मत करो। मन कहता यार दुनिया लॉकडाउन में फंसी हुई है तो हम क्यों इतना ज्यादा परेशान हैं। आत्मा कहती नहीं नहीं समय का यूज करो, बहानेबाजी मत बनाओ, बहानेबाजी मत बनाओ। मन कहता है नहीं नहीं एक आध महीने बाद पढ़ेंगे, जब लॉकडाउन खुल जाएगा तो पूरी ऊर्जा से पढ़ेंगे। तो ये लड़ाई अपने आप से है, ये लड़ाई अपने आप को जीतना होगा, और जीतेंगे तब जब आपका आत्मा हावी हो जाए, मन के ऊपर हावी हो जाए। हावी कब होगी? जब सुबह सुबह पांच मिनट एकांत में जाकर अपने आत्मा से पूछो आज क्या क्या करना है। और रोज नायकों के बारे में, जो हमारे नायक हैं Swami Vivekananda, APJ Abdul Kalam, doctor Bhimrao Ambedkar, Mother Teresa, Shri Ram, Shri Krishna, Shri Hanuman, जो जो नायक हैं, महाराणा प्रताप, उनके बारे में पढ़ो, उनकी ऊर्जा को गेन करो, तब जाके आप अपनी ऊर्जा का यूटिलाइजेशन कर पाएंगे। ध्यान दीजिएगा, आज ट्रांसफार्मर क्लास स्टार्ट करना है मुझे। ट्रांसफार्मर क्लास में आइडियल ट्रांसफार्मर के बारे में बताऊंगा। अब बच्चे ध्यान दीजिएगा, 35 से 40 प्रश्न आइडियल ट्रांसफार्मर से बनते हैं, जो न कभी पढ़े होंगे न पढ़ाया जाएगा। आज के बाद लोग मुझे कॉपी करेंगे। ध्यान दीजिएगा, ध्यान समझिएगा। चलने आगे। कोई भी मशीन जब डिजाइन करते हैं, मशीन क्या व्यक्तित्व का डिजाइन करते हैं, छोटे बच्चे को भी हम लोग अगर पेरेंट्स की तरह देखते हैं तो सोचते हैं कि इसको हम कैसा बनाएं। तो कोई डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को फॉलो करता है, कोई श्री राम को करता है, कोई श्री कृष्ण को करता है, कोई स्वामी विवेकानंद को करता है। कहने का मतलब यह है कि जो आइडियल पर्सनालिटी है, जो आइडियल पर्सनालिटी है उनको हम फॉलो करते हैं, उनके गुणों से सीखकर उस बच्चे के अंदर गुण डालते हैं। उसी प्रकार जब ट्रांसफार्मर बनाने की बात आई तो एक कल्पना की गई कि ट्रांसफार्मर कैसा बनाया जाए कि सबसे बेहतर हो। तो बात आती है कि एक आइडियल ट्रांसफार्मर की कल्पना करेंगे, आदर्श ट्रांसफार्मर की कल्पना करेंगे, एक ऐसा ट्रांसफार्मर जो वास्तव में पाया नहीं जाता, लेकिन इससे तुलना करके एक बेहतरीन ट्रांसफार्मर बनाया जा सकता है। तो आइडियल ट्रांसफार्मर के अंदर कौन-कौन से गुण होते हैं, कैसे आइडियल ट्रांसफार्मर होता है, उसी टाइप का हम प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर बनाने का प्रयास करेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, आइडियल ट्रांसफार्मर की शुरुआत करने जा रहा हूं, ध्यान समझिएगा, ध्यान से देखिएगा। जो बालक आइडियल ट्रांसफार्मर होता है, पहली बात कि आदर्श है, तो आदर्श है तो उसमें पावर का लॉस जीरो होना चाहिए।
पहला प्रश्न, आइडियल ट्रांसफार्मर में पावर का लॉस क्या होता है? जीरो। ये बात तो कहना आसान होगी, जब पावर लॉस जीरो है तो कह सकते हैं कि दक्षता 100% होगी। तो दूसरा प्रश्न पूछा जा सकता है कि आदर्श ट्रांसफार्मर में दक्षता कितने होती है, तो 100% होती है। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न पूछा जाएगा कि भाई जब ट्रांसफार्मर में लॉस नहीं हो रहा है, ट्रांसफार्मर में लॉस नहीं हो रहा है तो ट्रांसफार्मर में दो साइड होते हैं बच्चे, ध्यान दीजिएगा, ट्रांसफार्मर में दो साइड होते हैं, एक प्राइमरी होता है, दूसरा सेकेंडरी होता है। एक प्राइमरी होता है, दूसरा सेकेंडरी होता है, ध्यान दीजिएगा। तो बालक एक बात बताइएगा, ध्यान दीजिएगा, तो प्राइमरी से जो पावर जाएगी, आइडियल है, आइडियल है तो प्राइमरी से जो पावर जाएगी वो पूरा का पूरा सेकेंडरी में जाएगी। अगर यहां प्राइमरी में पावर P1 है तो सेकेंडरी में पावर P2 होगा। अगर प्राइमरी से एनर्जी E1 गई या कहिए W1 गई एनर्जी, तो सेकेंडरी की एनर्जी W2 है, तो ये दोनों बराबर होंगे। तो कह सकते हैं आदर्श ट्रांसफार्मर में प्राइमरी का पावर बराबर सेकेंडरी का पावर। कह सकते हैं आदर्श ट्रांसफार्मर में प्राइमरी की एनर्जी बराबर सेकेंडरी की एनर्जी। ध्यान दीजिएगा, मतलब दोनों एनर्जी बराबर होगी। आइडियल ट्रांसफार्मर ये होता है। आइडियल ट्रांसफार्मर में ट्रांसफार्मर के अंदर वोल्टेज का ड्रॉप नहीं होगा, वोल्टेज का ड्रॉप नहीं होगा। वोल्टेज का ड्रॉप का मतलब समझ रहे होंगे, वोल्टेज का ड्रॉप मतलब समझ रहे होंगे कि वोल्टेज का ड्रॉप नहीं होगा। आइडियल ट्रांसफार्मर में फ्लक्स लीकेज नहीं होगा। फ्लक्स लीकेज, लीकेज का मतलब समझ रहे होंगे कि प्राइमरी से जो फ्लक्स निकलेगा पूरा का पूरा सेकेंडरी से लिंक करेगा, लीकेज फ्लक्स नहीं होगा। अब हम एक एक टर्म की बात करेंगे, पावर लॉस जीरो क्यों होगा, आइडियल कैसा बनाया जाए कि पावर लॉस जीरो हो, सारे टर्म आएंगे। तो ध्यान दीजिएगा, यहां से 1 2 3 4 5 6, 6 क्वेश्चन ये हो गए। अब हम बात करते हैं पावर लॉस की बात करते हैं। ध्यान दीजिएगा बच्चे, पावर लॉस हम जानेंगे कि पावर लॉस होता क्या क्या है, पावर लॉस में कौन कौन से टर्म आते हैं। तो जो ट्रांसफार्मर में पावर लॉस होता है वो हमारे तीन पावर लॉस हैं। पावर लॉस हमारे तीन हैं, कौन कौन से हैं ध्यान दीजिएगा। पहला पावर लॉस है, ध्यान देना बच्चे, थोड़ा सा इत्मीनान से क्लास चलेगी। पहला पावर लॉस है जिसे बोलते हैं हम लोग कॉपर लॉस। कॉपर लॉस को ही हम लोग बोलते हैं, कॉपर लॉस को ही हम लोग बोलते हैं परिवर्तनीय हानि।
परिवर्तनीय हानि, या इसी को हम लोग बोलते हैं ओहमिक लॉस। तो ये लॉस हमारा जीरो होना चाहिए, चूंकि मैंने बोला था कि आइडियल ट्रांसफार्मर में लॉस जीरो होता है, तो कॉपर लॉस जीरो कब होगा? कॉपर लॉस किसे कहते हैं बच्चे? तो देखिए ये प्रश्न बन जाएगा कि आइडियल ट्रांसफार्मर में कॉपर लॉस होता है जीरो या परिवर्तनीय हानि होती है जीरो। तो अब ये कॉपर लॉस जीरो कब होगा? कॉपर लॉस जीरो तब होगा चूंकि कॉपर लॉस को आई स्क्वायर आर कहते हैं, तो आई स्क्वायर आर जीरो तब होगा, धारा तो जाएगी जाएगी, जब रेजिस्टेंस जीरो, अर्थात आइडियल ट्रांसफार्मर में जो कंडक्टर प्रयोग होता है उसका रेजिस्टेंस जीरो होता है। आइडियल ट्रांसफार्मर जो कंडक्टर प्रयोग होता है उसका रेजिस्टेंस जीरो होता है। जब उसका रेजिस्टेंस जीरो होता है तो उसमें कॉपर लॉस जीरो होता है। तो बात आती है कि भाई आइडियल ट्रांसफार्मर में कौन सा कंडक्टर प्रयोग हुआ था जिससे, या हुआ होगा जिससे रेजिस्टेंस जीरो होगा। तो हम कल्पना ही कर रहे हैं तो कह सकते हैं आजकल सुपर कंडक्टर है, तो ये भी कह सकते हैं कि सुपर कंडक्टर अगर यूज हो तो वो निश्चित रूप से आइडियल हो सकता है। सुपर कंडक्टर का सुपर कंडक्टर का बालक जो रेजिस्टेंस होता है जीरो, लेकिन ये संभव नहीं है, सुपर कंडक्टर बड़ा निम्न ताप पे काम करता है। तो प्रैक्टिकल जब ट्रांसफार्मर बनाएंगे, ये तो आइडियल हो गया, जब प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर बनाएंगे, ध्यान दीजिएगा प्रश्न पूछा जाता है, एक एक प्रश्न ध्यान दीजिएगा। प्रैक्टिकल जब ट्रांसफार्मर बनाएंगे तो मैंने कहा था कि आइडियल से तुलना करते हैं, तो प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में आई स्क्वायर आर लॉस जीरो ना हो तो कम से कम मिनिमम हो। अब मिनिमम तब होगा, मिनिमम तब होगा जब हम ऐसा पदार्थ चयन करें जिसका रेजिस्टेंस मिनिमम हो, जिसका रेजिस्टेंस मिनिमम हो। तो रेजिस्टेंस मिनिमम में हम या तो कॉपर यूज करेंगे या तो एल्यूमिनियम यूज करेंगे, जैसी हमारी उपलब्धता होगी, और ध्यान रखेंगे कि उसका रेजिस्टेंस क्या रहे, मिनिमम रहे। इस तरह हम तुलना करके बनाते हैं। तो आइडियल ट्रांसफार्मर का पावर लॉस जीरो तब होगा जब कॉपर लॉस जीरो हो, कॉपर लॉस जीरो तब होगा जब आई स्क्वायर आर जीरो हो, कंडक्टर रेजिस्टेंस जीरो हो। कंडक्टर में हमारा आइडियल रहेगा तो सुपर कंडक्टर यूज होगा, प्रैक्टिकल रहेगा तो कॉपर या एल्यूमिनियम यूज होगा। ध्यान दीजिएगा। अब ट्रांसफार्मर में दूसरी हानि कौन सी होती है, एक एक हानि हम लोग देखेंगे, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। दूसरी हानि का नाम है, दूसरी हानि का नाम है आयरन लॉस। आयरन लॉस जिसे बोलते हैं कोर हानि, या जिसे बोलते हैं लौ हानि, या इसी को आगे चल के हम पढ़ेंगे स्थिर हानि भी कहते हैं। तो ये आइडियल अगर ट्रांसफार्मर है तो ये लॉस जीरो होना चाहिए, आयरन लॉस जीरो होना चाहिए। तो आयरन लॉस जीरो क्यों होगा, क्या वजह होगी, आइडियल ट्रांसफार्मर कैसा डिजाइन किया जाए कि उसका आयरन लॉस जीरो हो। तो आयरन लॉस होता क्या क्या है, ध्यान दीजिएगा। आयरन लॉस में दो लॉस होते हैं, आयरन लॉस में दो लॉस होते हैं, ध्यान दीजिएगा। पहला लॉस होता है हिस्टेरिसिस हानि नाम सुने होंगे, हिस्टेरिसिस हानि। और दूसरा होता है भंवर धारा हानि। भंवर धारा हानि को इंग्लिश में बोलते हैं ईडी करंट लॉस, और इसको हिस्टेरिसिस हानि को हिंदी में बोलते हैं मंदायन हानि, मंदायन या सौथिल्य, सौथिल्य हानि। तो मतलब हिस्टेरिसिस हानि जीरो रहेगी तभी आयरन लॉस जीरो होगा, भंवर धारा हानि जीरो होगी तभी जीरो होगा। हम अभी आइडियल की बात कर रहा हूं, तो पहले जानेंगे कि हिस्टेरिसिस हानि होती क्या है। हिस्टेरिसिस हानि होती क्या है, तो ध्यान दीजिएगा बच्चे, हिस्टेरिसिस हानि का मतलब होता है, हिस्टेरिसिस हानि का मतलब होता है कि अगर कोई हमारे पास कोर हो, अगर हमारे पास कोई कोर हो और उस कोर में, अगर हमारे पास कोई कोर हो, ध्यान दीजिएगा बच्चे, ये हमारे पास कोर है, इस कोर में अगर फ्लक्स अगर एक बार इस दिशा में स्थापित हो और उसके बाद फिर अगले चक्र में, अगले चक्र में फिर फ्लक्स की दिशा बदल जाए, ध्यान समझिएगा, थोड़ा समय लगेगा, इत्मीनान समझिएगा। अब फ्लक्स की दिशा अगर बदल जाए, जो चुंबकीय फ्लक्स होता है कोर में ही स्थापित होता है, कोर की चुंबकशीलता अच्छी होती है, कोर से ही जाता है। तो अगर एक बार फ्लक्स इस दिशा में जा रहा है, एक बार फ्लक्स हमारा इस दिशा में जा रहा है, तो फ्लक्स रिवर्सल के कारण कोर में होने वाली हानि को हिस्टेरिसिस हानि बोलते हैं। फ्लक्स रिवर्सल के कारण, फ्लक्स दिशा परिवर्तन के कारण कोर में होने वाली हानि को हिस्टेरिसिस हानि कहते हैं। तो हिस्टेरिसिस हानि शून्य तब होगी जब कोर की चुंबकशीलता, जब कोर की चुंबकशीलता अनंत हो। प्रश्न पूछा जाएगा, कोर की चुंबकशीलता अनंत हो। पूछा जाएगा आइडियल ट्रांसफार्मर में जो कोर प्रयोग होती है उसकी चुंबकशीलता कितनी होती है, तो जवाब होगा अनंत। ये अनंत का सिंबल है। अगर चुंबकशीलता अनंत रहेगी तो फ्लक्स आसानी से जाएगा, मुड़ जाएगा, कोई लॉस होने वाला नहीं है। तो हिस्टेरिसिस हानि शून्य तब होगी जब कोर की चुंबकशीलता अनंत हो। हिस्टेरिसिस हानि, हिस्टेरिसिस हानि का फॉर्मूला होता है W H equal to eta B M के power one point six F into V.
एफ हमारी फ्लक्स रिवर्सल, फ्लक्स रिवर्सल की आवृत्ति है, बीएम अधिकतम फ्लक्स घनत्व, ये हिस्टेरिसिस नियतांक है, और ये हमारा है कोर का आयतन। तो ध्यान दीजिएगा, फ्रीक्वेंसी तो रहेगी रहेगी, तो अगर हम कोर की चुंबकशीलता को अनंत कर दें तो कोर आसानी से स्थापित होगा, कोई लॉस होने वाला नहीं है। तो क्या वास्तव में कोई ऐसी कोर उपलब्ध है? कोई ऐसी कोर उपलब्ध है जिसमें, जिसकी चुंबकशीलता अनंत हो? तो जवाब है नहीं, हमारे पास कोई ऐसी कोर उपलब्ध नहीं है जिसकी चुंबकशीलता अनंत हो। ध्यान दीजिएगा बच्चे, इसको मैं रफ कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। तो अब हमारे पास प्रैक्टिकल की बात करेंगे, तो प्रैक्टिकल की बात करेंगे तो प्रैक्टिकल में हम कोर का चयन करेंगे कि कौन सी कोर लें। आइडियल में तो कोर की चुंबकशीलता अनंत थी, प्रैक्टिकल में कौन सी कोर लें जिसके ऊपर ट्रांसफार्मर स्थापित होगा, जिसके ऊपर वाइंडिंग की जाएगी, जिसकी चुंबकशीलता अनंत ना हो तो कम से कम हाई से हाई हो। तो जवाब आया कि हमारे पास सस्ता में उपलब्ध है स्टील की कोर। स्टील की कोर की चुंबकशीलता बहुत अच्छी होती है, लगभग म्यू आर का मान 4000 के आसपास होता है, जो कि एयर की तुलना में, एयर की तुलना में 4000 गुना होता है। एयर के लिए जो म्यू आर का मान होता है एक होता है। बच्चे ध्यान दीजिएगा, एयर में म्यू आर का मान, चुंबकशीलता का मान, सापेक्ष चुंबकशीलता का मान एक होता है, स्टील के लिए 4000 होता है। एक बात मैं आपको बता दूं, ध्यान से देखिएगा, ये जो एयर कोर होती है इसमें हिस्टेरेसिस हानि शून्य होती है। अरे भाई, जब एयर कोर का मतलब समझते हैं, नहीं समझे होंगे। एयर कोर का मतलब होता है कि ये जैसे कुंडली मैंने कर दिया, इसमें कोई कोर नहीं है। जब कोई कोर नहीं है तो इसे हम लोग बोलेंगे एयर कोर। क्या बोलेंगे? Air core. लेकिन एयर कोर यूज करने पर हिस्टेरेसिस हानि नहीं होगी, लेकिन एयर की चुंबकशीलता कम है, चुंबकशीलता कम है तो फ्लक्स कम होगा, फ्लक्स कम होगा। ध्यान दीजिएगा, मैं इसको इस साइड रफ कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा कि हमारे पास जो आ, कुल मिला के अगर जैसे मैं एक एयर कोर बनाऊं, एक, एक सिंपली आयरन कोर बनाऊं, ये एयर कोर हो गया, और यहां पे मैंने एक ये आयरन की कोर है, इसके ऊपर कुंडली कर दिया। अगर दोनों में समान फेरे हो और दोनों में समान धारा प्रवाहित करें, 5 एम्पियर इसमें प्रवाहित कर दें, 5 एम्पियर इसमें प्रवाहित कर दें, तो जो फ्लक्स यहां निकलेगा, जो यहां फ्लक्स निकलेगा, अगर यहां फ्लक्स एक वेबर निकल रहा है तो यहां पे जो फ्लक्स होगा वो कम से कम 4000 होगा, 4000 गुना ज्यादा होगा। क्यों होगा? क्योंकि फ्लक्स का फॉर्मूला होता है, फ्लक्स का फॉर्मूला क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है फाई बराबर N I mu zero mu R A upon L.
A upon L. तो ध्यान दीजिएगा म्यू आर का मान जितना ज्यादा होगा फ्लक्स मान उतना ज्यादा होगा, इसलिए एयर कोर यूज नहीं कर सकते। एयर कोर में भले हिस्टेरिसिस हानि जीरो होती है लेकिन एयर कोर यूज नहीं करेंगे। कुछ ऐसे उपयोग होंगे, कुछ ऐसे एप्लीकेशन होंगे जहां पर हमको हर हाल में हिस्टेरिसिस हानि शून्य करनी है तो एयर कोर यूज करेंगे। लेकिन फिलहाल प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में किसका यूज करेंगे? प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में स्टील की कोर यूज करेंगे। स्टील की कोर की चुंबकशीलता 4000 होती है, अनंत तो नहीं है लेकिन उच्च है, स्टील आसानी से मिलता है। अब जो आइडियल ट्रांसफार्मर होगा, आइडियल ट्रांसफार्मर हिस्टेरिसिस हानि जीरो होगी और उसमें जो कोर होगी उसका चुंबकशीलता अनंत होगी। प्रश्न पूछा जाएगा आइडियल ट्रांसफार्मर में कोर की चुंबकशीलता होती है, अनंत होती है। आइडियल ट्रांसफार्मर में हिस्टेरिसिस हानि होती है शून्य। दूसरी आयरन लॉस में जो हानि है उसका नाम है भंवर धारा हानि। ध्यान दीजिएगा, ध्यान समझिएगा, भंवर धारा हानि है। तो पहले भंवर धारा हानि होती क्या है थोड़ा समझेंगे तभी मालूम चल पाएगा। भंवर धारा हानि का मतलब होता है, जैसे ये कोर है, ध्यान दीजिएगा ये कोर हमारे पास है, इस कोर में हमारी वाइंडिंग की गई है। भंवर धारा हानि समझ लीजिएगा, अभी तक समझे नहीं होंगे, ध्यान दीजिएगा। तो जब इसमें हम एसी सप्लाई देते हैं तो हम जानते हैं कि यहां पे प्राइमरी में भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, सेकेंडरी में भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। विद्युत वाहक बल उत्पन्न इसलिए होता है कि जो वाइंडिंग की गई है, जो वाइंडिंग की गई है वो कंडक्टर है, चालक है, चालक है। यहां से फ्लक्स निकलता है, फ्लक्स हमारा प्राइमरी को भी काटता है और साथ साथ में सेकेंडरी को भी काटता है, प्राइमरी को भी काटता है, सेकेंडरी को भी काटता है, जिससे हमारा विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। तो ध्यान दीजिएगा, ये जो फ्लक्स काट रहा है तो प्राइमरी के भी चालक को काट रहा है, सेकेंडरी को भी काट रहा है। लेकिन क्या ये जो कोर है ये भी तो लोहे की है, ये जो कोर है वो भी तो स्टील की कोर ही है। स्टील कोर का मतलब ये जो कोर है स्टील की है, जब स्टील की है बच्चे तो स्टील चालक है कि कुचालक है? तो जवाब होगा स्टील चालक है। ये जो वाइंडिंग की गई ये क्या है? ये कॉपर की है या तो एल्युमिनियम की है। ये क्या है? चालक। थोड़ा ये अच्छा चालक है, ये थोड़ा खराब चालक है। तो जो विद्युत वाहक बल इस प्राइमरी कुंडली में उत्पन्न हुआ है, जो सेकेंडरी में उत्पन्न हुआ, इसी तरह इस कोर में भी, इस कोर में भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। इस कोर में भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। जब कोर में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तो ध्यान दीजिएगा, मैं छोटा सा बना के दिखा रहा हूं, ये सॉलिड कोर है, जब सॉलिड कोर है तो इसमें बालक ध्यान दीजिएगा, इसमें जब विद्युत वाहक उत्पन्न होगा तो सॉलिड है तो धारा फ्लो होगी, चूंकि सॉलिड है धारा गोल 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 घूमने लगेगी। ये जो धारा होगी उच्च मान की होगी, जब धारा का मान उच्च होगा तो लॉस बहुत ज्यादा होगा, जब लॉस बहुत ज्यादा होगा तो कोर का तापमान बढ़ेगा, कोर का तापमान बढ़ेगा तो कोर जल्दी से खराब हो जाएगी। तो ध्यान दीजिएगा ये जो धारा है ये चूंकि भंवर के रूप में है इसलिए इसे बोलते हैं भंवर धारा, भंवर धारा बोलते हैं। और इससे जो हानि होती है इसे बोलते हैं भंवर धारा हानि। क्या बोलते हैं? भंवर धारा हानि। फिर से एक बार ध्यान दीजिएगा, जो विद्युत वाहक बल प्राइमरी सेकेंडरी में उत्पन्न करता है फ्लक्स, वही फ्लक्स कोर में भी विद्युत वाहक बल उत्पन्न करता है। और उस कोर में चूंकि सॉलिड होती है, जब सॉलिड होती है तो उसमें गोल गोल धाराएं फ्लो होती हैं, सॉलिड है पूरा का पूरा, जिससे भंवर धारा कहते हैं। उस भंवर धारा से कोर में जो हानि होगी उसे बोलते हैं भंवर धारा हानि। अगर ध्यान दीजिएगा, अगर इस कोर का रेजिस्टेंस मैंने मान लिया आरसी, इस कोर में जो भंवर धारा फ्लो हो रही है उसे मान ले हम आईई, तो कोर में भंवर धारा के कारण जो हानि होगी उसे कह सकते हैं आईई का स्क्वायर इंटू आरसी। अब बात आती है कि आइडियल ट्रांसफार्मर कैसे बनाया जाए जिससे भंवर धारा हानि शून्य हो। पहले आइडियल की बात करेंगे फिर प्रैक्टिकल बनाएंगे। तो भंवर धारा हानि शून्य तब होगी, भंवर धारा हानि शून्य तब होगी जब इस कोर का ये जो रेजिस्टेंस है ये अनंत हो जाए। अगर कोर का रेजिस्टेंस अनंत हो जाए तो भंवर धारा हानि होने वाली नहीं है, क्योंकि विद्युत वाहक बल तो उत्पन्न होगा ही होगा, उसे समाप्त नहीं कर सकते। लेकिन अगर कोर का रेजिस्टेंस अनंत कर दें तो धारा फ्लो होने वाली नहीं। जैसे स्विच बोर्ड होता है, स्विच बोर्ड में जब प्लग नहीं लगा होता, स्विच ऑन नहीं होता तो वोल्टेज तो रहता है लेकिन धारा का प्रवाह नहीं होता। लेकिन जैसे स्विच ऑन करते हैं धारा फ्लो होने लगती है। तो अगर इसका रेजिस्टेंस, इस कोर की रेजिस्टिविटी अनंत कर दें, ध्यान दीजिएगा, अगर इस कोर की रेजिस्टिविटी अनंत कर दें, इस कोर की रेजिस्टिविटी अनंत कर दें तो निश्चित रूप से भंवर धारा हानि शून्य हो जाएगी। तो भंवर धारा हानि आइडियल ट्रांसफार्मर में शून्य तब होगी जब कोर की प्रतिरोधकता, कोर की प्रतिरोधकता अनंत हो। प्रश्न पूछा जाएगा, प्रश्न पूछा जाएगा कि आइडियल ट्रांसफार्मर में भंवर धारा हानि शून्य होती कि नहीं होती है? होती है। कोर की प्रतिरोधकता क्या होती है? तो कोर की प्रतिरोधकता अनंत होती है। कोर की प्रतिरोधकता अनंत होती है। अब हिस्टेरिसिस में मैंने बोला था कोर की चुंबकशीलता भी अनंत होती है। कोर की चुंबकशीलता, चुंबकशीलता भी कितनी थी? अनंत थी। अब कोर की प्रतिरोधकता क्या है? अनंत है। जब कोर की प्रतिरोधकता अनंत है तो भंवर धारा हानि शून्य होगी। भंवर धारा हानि क्या होगी? शून्य होगी। तो आइडियल ट्रांसफार्मर में कोर ऐसी होगी जिसकी प्रतिरोधकता अनंत हो। अब बात करते हैं प्रैक्टिकल में क्या कोई ऐसी कोर उपलब्ध है जिसकी प्रतिरोधकता अनंत होती है? तो जवाब है कि एयर कोर है, लेकिन एयर यूज नहीं कर सकते। तो फिर बात आती है कि भाई स्टील हम यूज कर रहे थे, अभी हिस्टेरिसिस में आप पीछे देखेंगे तो स्टील मैंने चयन किया था। तो फिर बात है कि भाई स्टील जब यूज ही हो रहा है तो इस स्टील में ही कुछ व्यवस्था बनाइए जिससे कि वही यूज किया जाए। तो बात आई प्रैक्टिकल की, मैं बात कर रहा हूं अब, अब प्रैक्टिकल की, वो तो आइडियल में हम समझ लिए। अब प्रैक्टिकल में हमारे पास स्टील की कोर यूज हो रही थी तो स्टील यूज करेंगे, लेकिन इसकी प्रतिरोधकता बढ़ाना है। प्रतिरोधकता अगर बढ़ाना है तो प्रतिरोधकता क्यों बढ़ाना है? प्रतिरोधकता इसलिए बढ़ाना है ताकि भंवर धारा हानि कम से कम हो। प्रतिरोधकता बढ़ाना है तो कैसे बढ़ेगी? पहला काम करते हैं, चार से पांच प्रतिशत सिलिकॉन मिलाते हैं। चार से पांच प्रतिशत सिलिकॉन मिलाते हैं। सिलिकॉन मिलाने से, सिलिकॉन मिलाने से प्रतिरोधकता बढ़ जाती है। इससे ज्यादा सिलिकॉन नहीं मिला सकते, सिलिकॉन सेमीकंडक्टर है, स्टील मिलाएंगे, इससे ज्यादा अगर सिलिकॉन मिलाएंगे तो कोर भंगुर हो जाएगी, ब्रिटल हो जाएगी। दूसरी बात, इससे भी काम नहीं चलता तो फिर हम लोग करते क्या है कि इस स्टील को कोर को आप लोग पेपर का अपने लेमिनेशन कराते हैं, जो इंपॉर्टेंट कागज होते हैं उस पर ले जाके प्लास्टिक का कवर चढ़ा देते हैं। तो उसी प्रकार स्टील को जीरो दशमलव तीन पांच से जीरो दशमलव पांच एम एम मिलीमीटर, जीरो दशमलव पांच एम एम की पतली पतली पट्टियों में काट कर लेमिनेट करेंगे। लेमिनेट किससे करेंगे? प्लास्टिक से नहीं, लेमिनेट करेंगे, ध्यान दीजिएगा, वर्निश से। वर्निश एक कुचालक पदार्थ है, वर्निश एक कुचालक पदार्थ है जो कि दोनों साइड, जो कि दोनों साइड, जो पतली पतली पट्टी होगी उसके दोनों साइड लेपन हो जाएगा। जब पतला पतला लेमिनेट हो जाएगा बच्चे तो एक की धारा दूसरे में जाने वाली नहीं है, एक की धारा दूसरे में जाने वाली नहीं है। ध्यान दीजिएगा, अगर हमको दिखाना चाहें, ध्यान दीजिएगा, ये लेमिनेशन आपको दिख रहा है।
ये देखिए पतला पतला आपको दिख रहा है, थोड़ा सा मोटा दिखाया गया है, जैसे एक दो तीन, ये लेमिनेशन है, बहुत पतला पतला होता है, जीरो दशमलव तीन पाँच से जीरो दशमलव पाँच। वर्निश का कलर जो होता है हल्का सुनहरे कलर का होता है, पीले कलर का होता है। अरे पंखे की जो वाइंडिंग होगी उसके ऊपर देखते होंगे पीला पीला परत चढ़ा होता है, तो वही लेयर ही वर्निश होती है। तो हम लोग प्रतिरोधकता बढ़ाने के लिए, ध्यान दीजिएगा, प्रतिरोधकता बढ़ाने के लिए हम लोग पहला काम क्या करेंगे, चार से पांच परसेंट सिलिकॉन मिलाएंगे। दूसरा काम क्या करेंगे, जीरो दशमलव पाँच तीन पाँच से जीरो दशमलव पाँच एम एम लेमिनेशन करेंगे, जिससे कि धारा गोल गोल ना घूम सके, प्रतिरोध बढ़ जाएगा, भंवर धारा हानि कम हो जाएगी। भंवर धारा हानि को शून्य नहीं कर सकते। तो ये हमारा प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर हो जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, हम आइडियल की बात कर रहे थे, तो आइडियल ट्रांसफार्मर की कल्पना के साथ साथ प्रैक्टिकल की भी कल्पना कर रहे थे। तो प्रैक्टिकल मैंने बोला था कि लॉस हमारे जो है, एक हमारा हो गया था कॉपर लॉस, दूसरा हो गया आयरन लॉस, और तीसरा जो लॉस है, तीसरा लॉस हमारा है परावैद्युत हानि। परावैद्युत हानि को हम लोग बोलते हैं डाइलेक्ट्रिक लॉस। डाइलेक्ट्रिक लॉस का मतलब होता है जो वाइंडिंग होती है, बच्चे ध्यान दीजिएगा, बच्चे ये देखो दिख रहा है आपको, जैसे ये जो वाइंडिंग की गई है, इस वाइंडिंग के ऊपर इंसुलेशन, मोटी मोटी सीट लगाई जाती है इंसुलेशन की, वर्निश भी इंसुलेशन है, तो उस इंसुलेशन में भी लॉस होता है, उस लॉस को हम लोग बोलते हैं डाइलेक्ट्रिक लॉस। जो इंसुलेशन पदार्थ में हानि हो, इंसुलेशन का मतलब समझ गए, विद्युत रोधन। विद्युत रोधन का मतलब जैसे आपके घर में जो तार होता है, उस तार के ऊपर पीवीसी का लेयर होता है ना, जिससे कि झटका उटका ना लगे, उसी तरह वाइंडिंग जो होती है, वाइंडिंग के ऊपर इंसुलेशन लगाया जाता है, मोटी मोटी लेयर लगाई जाती है, उस लेयर में जो हानि होती है उसे बोलते हैं हम लोग डाइलेक्ट्रिक लॉस। तो विद्युत रोधन में होने वाली हानि हमारी शून्य होनी चाहिए, शून्य होनी चाहिए। और शून्य तब होगी जब वो परावैद्युत पदार्थ बहुत अच्छा हो, मतलब उसका रेजिस्टेंस या कहिए उसकी रेजिस्टिविटी अनंत हो, मतलब थोड़ा भी लीकेज ना हो। जैसे अगर आपके घर में तार है, उस तार में नमी उमी लग गई तो झटका देने लगता है ना, मतलब वो इंसुलेशन खराब हो गया। तो यहाँ पे जो इंसुलेशन है अगर उसकी रेजिस्टेंस अनंत हो, मतलब वो धारा लीकेज होने के कोई चांस ही ना हो, तो परावैद्युत हानि शून्य होगी। परावैद्युत हानि क्या होगी? शून्य होगी। तो हमारा आइडियल में, आइडियल में ऐसा पदार्थ चयन करेंगे जिसका विद्युत रोधन का रेजिस्टेंस अनंत हो। प्रश्न पूछा जाएगा, परावैद्युत हानि शून्य तभी होगी और परावैद्युत हानि शून्य होगी तभी कुल हानि शून्य होगी। तो ध्यान दीजिएगा, प्रैक्टिकल की जब बात करेंगे, तो प्रैक्टिकल में हमारे पास हम लोग ऐसे इंसुलेटिंग, ऐसे पदार्थ का चयन करेंगे जो कि हमारा अच्छा कुचालक पदार्थ हो। अनंत ओम के रेजिस्टेंस वाला कोई कुचालक पदार्थ उपलब्ध नहीं है, जो उपलब्ध होगा ऐसा रखेंगे जिसका रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी बहुत उच्च हो, मेगा ओम में हो। रेजिस्टेंस या रेजिस्टिविटी मेगा ओम, मेगा का मतलब समझते होंगे दस घाते छह ओम, दस घाते सॉरी हाँ ठीक है, दस घाते छह ओम या उससे उससे ज्यादा रेजिस्टेंस हो। तो ये हमारे पदार्थ का चयन करेंगे। तो ये तीन हानियां थी, तीनों हानियां हम लोग आइडियल ट्रांसफार्मर में शून्य करने की व्यवस्था देख लिए, साथ साथ में प्रैक्टिकल का चयन का हम लोग देख लिए। अब आइडियल की बात कर रहे हैं, आइडियल अभी समाप्त नहीं हुआ, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा धैर्य रखिएगा तभी ज्ञान पूरा मिल पाएगा। लॉस तो हमारा हो गया, पावर लॉस जीरो हो गया, तो दक्षता हमारी अच्छी हो गई। अब हमारा आइडियल ट्रांसफार्मर ही चल रहा है, ध्यान देना बच्चे, ध्यान देना बच्चे, ये हमारी प्राइमरी हो गई, ये हमारी सेकेंडरी हो गई। जिस साइड से एनर्जी देते हैं उसे प्राइमरी बोलते हैं और जिस साइड से एनर्जी निकालते हैं उसे सेकेंडरी बोलते हैं। अब देखो बालक, आइडियल की बात हो रही है तो आइडियल ट्रांसफार्मर में प्राइमरी में जब सप्लाई देते हैं तो फ्लक्स निकलता है, फ्लक्स निकलता है तो आइडियल ट्रांसफार्मर वही होगा जिसमें प्राइमरी से निकलने वाला सारा का सारा फ्लक्स सेकेंडरी में जाए और कोर से होके जाके जाए, एयर से ना जाए, इस कोर से होकर जाए पूरा का पूरा, मतलब थोड़ा सा भी लीकेज ना हो, थोड़ा सा भी लीकेज ना हो। अगर प्राइमरी से हमारा, अगर यहां से 10 वेबर फ्लक्स निकला है तो 10 वेबर सेकेंडरी से जाके जुड़े, 10 वेबर सेकेंडरी से जुड़े, अर्थात ये कह सकते हैं कि आइडियल ट्रांसफार्मर में, प्रश्न मैंने बोला था कि 35 से 40 बनते हैं, आइडियल ट्रांसफार्मर में लीकेज फ्लक्स का मान जीरो होता है, लीकेज फ्लक्स का मान जीरो होता है, मतलब कोई फ्लक्स लीकेज होने वाला नहीं है। दूसरी बात, एक शब्द इस्तेमाल होता है लिंकेज, कंफ्यूज मत होइएगा। लिंकेज का मतलब होता है ग्रंथित फ्लक्स, जुड़ने वाला फ्लक्स।
लीकेज फ्लक्स का मान 100% होता है। दोनों में अंतर क्या समझ में आ रहा है? लीकेज का मतलब क्षरण, लीकेज का मतलब क्षरण, क्षरण का मतलब जो, जो निर्धारित पाथ का अनुसरण न करे। और लिंकेज का मतलब 100 निकला, दस, 10 जुड़ गया, मतलब जुड़ने वाले फ्लक्स को लिंकेज फ्लक्स, लिंकेज या हिंदी में बोलते हैं ग्रंथित। तो ग्रंथित फ्लक्स का मान 100% होता है। प्रश्न दोनों पूछा जाएगा कि आइडियल ट्रांसफार्मर में लिंकेज फ्लक्स होता है, जीरो भी रहेगा 100 भी रहेगा, ध्यान दीजिएगा लिंकेज 100% होगा, लीकेज जीरो होगा। फिर एक शब्द इस्तेमाल होता है लीकेज फैक्टर, कि प्रश्न पूछेगा कि क्या आइडियल ट्रांसफार्मर में लीकेज फैक्टर का मान क्या होता है। लीकेज फैक्टर को हम लोग बोलते हैं हॉपकिंसन गुणांक, हॉपकिंसन गुणांक। तो लीकेज फैक्टर बराबर क्या होता है? कुल फ्लक्स बटे के उपयोगी फ्लक्स। तो यहां तो जितना फ्लक्स निकल रहा पूरा का पूरा उपयोगी ही है, मतलब दोनों बराबर है, लीकेज फ्लक्स है या नहीं है, चूंकि टोटल फ्लक्स बराबर क्या होता है? टोटल फ्लक्स बराबर होता है उपयोगी फ्लक्स प्लस लीकेज फ्लक्स। तो बालक क्या यहां लीकेज फ्लक्स है? नहीं है, तो ये दोनों बराबर हैं, तो लीकेज फैक्टर का मान एक या अगर प्रतिशत में लिखेंगे तो 100%। आइडियल ट्रांसफार्मर में लीकेज फैक्टर का मान 1 या 100% होगा, ग्रंथित फ्लक्स 100% होगा, लीकेज फ्लक्स शून्य होगा। ये हमारा प्रश्न 3 इससे पूछेगा आइडियल ट्रांसफार्मर से, ये टर्म यूज होंगे। अब ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट टर्म आता है, ध्यान दीजिएगा बच्चे, एक शब्द आता है युग्मन गुणांक, जिसे हम लोग बोलते हैं इंग्लिश में कपलिंग कोएफिशिएंट। मैं हिंदी में लिख दे रहा हूं ताकि आपको लिखने में कोई समस्या ना हो। कपलिंग कोएफिशिएंट, कपलिंग कोएफिशिएंट जिसे के से दिखाते हैं। कपलिंग गुणांक ये बताता है कि प्राइमरी से निकलने वाला फ्लक्स सेकेंडरी में कितना जुड़ा, प्राइमरी से निकलने वाला फ्लक्स सेकेंडरी में कितना जुड़ा। तो आइडियल ट्रांसफार्मर में युग्मन गुणांक का मान 100% होता है, मतलब पूरा का पूरा फ्लक्स जुड़ता है। के का मान 1 या 100% होता है। अब के बराबर होता क्या, इसका फॉर्मूला बेसिक में पढ़ाया था, पढ़िएगा फिर। के बराबर होता है M upon root L one into L two.
ये युग्मन गुणांक का फार्मूला है। एम को बोलते हैं पारस्परिक प्रेरकत्व, L1 को बोलते हैं प्राइमरी का स्वप्रेरकत्व, L2 को बोलते हैं सेकेंडरी का स्वप्रेरकत्व। तो युग्मन गुणांक का मान एक या सौ प्रतिशत होता है आदर्श ट्रांसफार्मर में। अब बात आती है प्रैक्टिकल की। प्रैक्टिकल की तो प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर की जब बात आएगी बच्चे तो ध्यान दीजिएगा, हम लोग ऐसा डिजाइन करेंगे, ऐसा डिजाइन करेंगे कि लीकेज फ्लक्स कम से कम हो। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग क्या करते हैं, जैसे एक वाइंडिंग ये वाइंडिंग है, तो हम लोग प्रयास ये करेंगे कि दोनों वाइंडिंग को एक दूसरे के ऊपर स्थापित कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, मैं इमेज के थ्रू दिखाता हूं आपको। जैसे ये थ्री फेज का ट्रांसफार्मर है, अगर आपको दिख रहा हो तो ध्यान दीजिएगा, तीन फेज का ट्रांसफार्मर है और ट्रांसफार्मर में प्राइमरी सेकेंडरी दोनों होती है। ये देखिएगा, जो आपको ये दिख रहा है ये हमारी लो वोल्टेज वाइंडिंग की होगी और इसके ऊपर कौन सी है, हाई वोल्टेज। मतलब प्राइमरी भी इसी कोर पर है, सेकेंडरी भी इसी कोर के ऊपर है, मतलब जो फ्लक्स निकलेगा दोनों लिंक ज्यादा से ज्यादा होगा। आप समझ नहीं पाए, तीन फेज के ट्रांसफार्मर में, तीन फेज का मतलब नहीं समझ पाए होंगे आप। जैसे हम इसको बना के अच्छे समझाते हैं, अगर हम बना दे तो ज्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा आपको। प्रैक्टिकल में क्या व्यवस्था करेंगे समझिएगा, धैर्य रखना होगा, समझने के लिए समय देना होगा, समय खाली या इत्मीनान से देखिए। थ्री फेज का जैसे या डिजाइन करते हैं तो कैसे करते हैं, अब ध्यान देना बच्चे, ये तीन कोर हो गई, पहली कोर, दूसरी कोर, तीसरी कोर। हम जानते हैं तीन फेज में तीन सप्लाई आती है, तीन तार आते हैं और तीन तार निकलते भी हैं। तो कैसे करें, मतलब एक प्राइमरी में तीन वाइंडिंग होगी, सेकेंडरी में तीन वाइंडिंग, कुल वाइंडिंग कितनी होगी, छह, छह कुंडलन होगी। तो ध्यान दीजिएगा, ये तीन कुंडलन प्राइमरी साइड की हो गई। इसी तरह तीन कुंडलन मैं ये नीचे अलग-अलग दिखाया हूं ताकि आप बस देख सको वास्तव में होगा क्या। जैसे अभी इमेज में दिख रहा था, लो वोल्टेज वाइंडिंग कोर के नजदीक होगी, उसके ऊपर इंसुलेशन लगाएंगे, इंसुलेशन लगाकर फिर उसके ऊपर हाई वोल्टेज करेंगे। मैंने अलग-अलग दिखाया है। तो इस तरह वाइंडिंग होती है, मतलब हम लोग लीकेज फ्लक्स कम करने के लिए कुछ इस टाइप से व्यवस्था बनाएंगे। अब व्यवस्था बनाकर फिर हम लोग इसका कनेक्शन कर देते हैं। अगर स्टार डेल्टा जोड़ना है तो इनको स्टार में जोड़ लेंगे, तो ये हमारा स्टार हो जाएगा, तीनों जुड़ गए। फिर इसको इस साइड स्टार बनाना, डेल्टा बनाना, बना सकते हैं। तो थ्री फेज वाइंडिंग होती है। तो ध्यान दीजिएगा, लीकेज फ्लक्स कम करने के लिए हम लोग इंटरलीविंग वाइंडिंग करते हैं। हम टॉपिक पे आते हैं अपने। प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर की अगर बात करें कि लीकेज फ्लक्स कैसे कम होगा, सुने तो नहीं कर सकते, लेकिन लीकेज फ्लक्स कैसे कम होगा, तो जवाब है इंटरलीविंग वाइंडिंग कर कर। इंटरलीविंग वाइंडिंग का मतलब एक दूसरे के ऊपर इंटरलीविंग वाइंडिंग करके, कुंडलन करके हम लोग लीकेज फ्लक्स कम करते हैं। और हमारा लीकेज फ्लक्स का मान जनरली प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में पाँच प्रतिशत, आजकल पाँच से दस, दस बहुत ज्यादा हो जाएगा, पांच ही प्रतिशत होता है लीकेज फ्लक्स का मान। लीकेज फ्लक्स का मान पांच प्रतिशत होता है। फिर अगर लीकेज फैक्टर की बात करें तो प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में जो लीकेज फैक्टर होगा वो एक सौ पांच से एक सौ दस प्रतिशत, एक सौ पांच से एक सौ दस प्रतिशत, या प्रतिशत नहीं लगाना तो एक दशमलव जीरो पांच से एक दशमलव एक एक लीकेज फैक्टर का मान होगा। वहीं अगर युग्मन गुणांक की बात करेंगे प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर में, तो युग्मन गुणांक का मान नब्बे प्रतिशत से ज्यादा, नब्बे प्रतिशत से ज्यादा या जीरो पॉइंट नाइन से ज्यादा होगा। आइडियल में सौ प्रतिशत होता था, ये प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर होगा। ध्यान दीजिएगा, हम नेक्स्ट आइडियल की बात करते हैं। ध्यान देना बच्चे, एक एक शब्द चल रहा है इत्मीनान से। आइडियल ट्रांसफार्मर की बात मैंने बोला था पैंतीस से चालीस प्रश्न बनते हैं, मैं आइडियल ट्रांसफार्मर का सारा सार एक जगह दे रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। आइडियल ट्रांसफार्मर में वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता, वोल्टेज ड्रॉप नहीं होता आइडियल ट्रांसफार्मर में। वोल्टेज ड्रॉप किसे कहते हैं? I Z. Voltage drop शून्य होता है, जेड को प्रतिबाधा बोलते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, वोल्टेज ड्रॉप कब शून्य होगा? जब प्रतिबाधा जेड का मान जीरो हो, जिसे प्रतिबाधा बोलते हैं। जेड कब जीरो होगा? जेड बराबर होता है अंडर रूट आर का स्क्वायर प्लस एक्सएल का स्क्वायर। ध्यान दीजिएगा, तो हम आइडियल ट्रांसफार्मर पहले बता चुके थे कि रेजिस्टेंस तो जीरो होता ही है आइडियल में। अब बात करते हैं एक्सएल की। एक्सएल क्या है? एक्सएल हमारा जो होता है टू पाई एफ एल होता है, जिसका भी मात्रक ओम होता है। इसे हम लोग बोलते हैं लीकेज रिएक्टेंस, लीकेज रिएक्टेंस, या इसे बोलते हैं क्षरण प्रतिघात।
ध्यान दीजिएगा ये क्या होता है। आइडियल ट्रांसफार्मर में लीकेज रिएक्टेंस भी जीरो होता है। प्रश्न पूछा जाएगा तो बताना पड़ेगा। आइडियल ट्रांसफार्मर प्रतिबाधा जीरो होती है, रेजिस्टेंस जीरो होता है, लीकेज रिएक्टेंस जीरो इसलिए होता है क्योंकि ये लीकेज फ्लक्स के कारण, क्षरण फ्लक्स के कारण होने वाली वोल्टेज की कमी को दिखाता है। इसलिए ये जो एक्सल होता है ये हमारा लीकेज फ्लक्स पर निर्भर करता है और आइडियल ट्रांसफार्मर में लीकेज फ्लक्स जब जीरो होता है इसलिए एक्सल का मान भी जीरो होता है। ध्यान दीजिएगा, इसलिए एक्सल का मान भी जीरो होता है। तो आइडियल ट्रांसफार्मर ये प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रतिबाधा क्या होती है? जीरो। रेजिस्टेंस क्या होता है? जीरो। एक्सल क्या होता है? जीरो। एक्सल जीरो क्यों होता है? क्योंकि लीकेज फ्लक्स ही जब जीरो है तो ये भी जीरो होगा। ध्यान दीजिएगा, तो वोल्टेज ड्रॉप भी क्या होगा? जीरो। आइडियल ट्रांसफार्मर, ये चार प्रश्न तैयार हो गए, चार प्रश्न हैं। उसके बाद जब वोल्टेज ड्रॉप जीरो है तो एक शब्द इस्तेमाल होता है वोल्टेज रेगुलेशन। वोल्टेज रेगुलेशन, ध्यान दीजिएगा, तो वोल्टेज जो रेगुलेशन होता है, ये वोल्टेज रेगुलेशन VR बराबर होता है no load voltage minus full load voltage बटे के फुल लोड वोल्टेज गुणे सौ। तो ध्यान दीजिएगा, नो लोड और फुल लोड वोल्टेज का जो अंतर होता है इसी को हम लोग बोलते हैं वोल्टेज ड्रॉप। वोल्टेज ड्रॉप अब बटे के फुल लोड वोल्टेज। तो एक बात बताओ बालक, वोल्टेज ड्रॉप तो जीरो है ना, तो आइडियल ट्रांसफार्मर में जब वोल्टेज ड्रॉप जीरो है तो वोल्टेज रेगुलेशन का मान भी क्या होगा? जीरो। प्रश्न पूछा जाएगा आइडियल ट्रांसफार्मर में वोल्टेज रेगुलेशन होता है, वोल्टेज रेगुलेशन को हिंदी में बोलते हैं वोल्टता नियमन। वोल्टता नियमन जीरो होगा। ये हमारे प्रश्न हो गए वोल्टेज रेगुलेशन से रिलेटेड। अब ध्यान दीजिएगा, जब वोल्टेज ड्रॉप जीरो हो गया, लॉस जीरो हो गया, तो अब हमारी जो बालक जो एनर्जी होगी, जो प्राइमरी की एनर्जी होगी, जिसे हम लोग अगर सिंगल फेज रहेगा तो V1 I1 कहेंगे, अगर थ्री फेज रहेगा तो कहेंगे ये सॉरी आभासी शक्ति का नाम लें, ये जो P1 शब्द यहाँ इस्तेमाल किया गया है ये आभासी शक्ति के लिए इस्तेमाल किया गया है, इसलिए मैं S1 लिखता हूं। S1 बराबर होगा V1 I1, ये आभासी शक्ति है जिसका मात्रक वोल्ट एम्पियर होगा। अगर थ्री फेज का रहेगा तो कहेंगे root three V one I one, जहां V1 line voltage, I1 line धारा, तीन फेज के लिए है। तो ये जो पावर होगा प्राइमरी और सेकेंडरी का वो बराबर होगा। सेकेंडरी में S2 क्या होगा? V2 I2, और थ्री फेज रहेगा तो कहेंगे root three V two I two. ये दोनों पावर क्या होंगे? S1 बराबर S2। मतलब जितनी एनर्जी प्राइमरी से जाएगी सेकेंडरी में जाएगी, कोई लॉस होने वाला नहीं है। और नेक्स्ट टर्म यूज होगा हमारा आइडियल ट्रांसफार्मर के लिए, आइडियल ट्रांसफार्मर के लिए कि हमारा जो दक्षता होगी, दक्षता बराबर क्या होता है?
आउटपुट पावर बटे के इनपुट पावर, आउटपुट पावर बटे के इनपुट पावर जबकि दोनों जब बराबर हैं तो दक्षता 100% या इकाई होगी। ध्यान दीजिएगा, तो एक तरह से हमारा ये आइडियल, लेकिन प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर जो हम इसी को देखकर बनाएंगे, जो इसी को देखकर बनाएंगे, उस प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर की दक्षता भी हमारी, प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर की जो दक्षता होगी वो भी हमारी 98 से 99% तक जाएगी, जो कि आइडियल की तुलना में 1% या 1.5% ही कम है। ये होता है बालक मशीन डिजाइन करने का टर्म। उसी प्रकार हम लोग अपने आप को भी डिजाइन करना चाहिए, हम लोग को भी अपने गुणों की तुलना हमेशा आइडियल पर्सनालिटी से करनी चाहिए, चाहे वो स्वामी विवेकानंद हो, चाहे एपीजे अब्दुल कलाम हो, चाहे महात्मा गांधी हो, चाहे मदर टेरेसा हो, चाहे महाराणा प्रताप हो, चाहे वीर शिवाजी हो, चाहे झांसी की रानी हो, चाहे हमारे श्री राम हो, श्री कृष्ण हो, हनुमान हो, चाहे हमारे गुरु गोविंद सिंह हो, जिस धर्म के जो आइडियल हैं उनसे कंपेयर करके अपने गुणों का विकास करना चाहिए। तो आप आइडियल ट्रांसफार्मर समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्लास में आपका ट्रांसफार्मर, प्रैक्टिकल ट्रांसफार्मर की डिजाइनिंग बताएंगे। तो अब इतनी क्लास क्लोज करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच। आपका दिन शुभ हो।